आकाशवाणी भोपाल से प्रस्तुत है प्रादेशिक समाचार। नमस्कार, समाचारों के साथ मैं संयुक्ता बैनर्जी। पहले मुख्य समाचार। प्रदेश में दो अक्टूबर से सबकी योजना सबका विकास जन अभियान चलाया जाएगा। मुख्यमंत्री शिवराज सिंह चौहान की जन आशीर्वाद यात्रा आज मंडला और डिंडौरी जिलों में पहुंचेगी। भोपाल में कल से राजमाता विजयाराजे सिंधिया महिला हॉकी कप टूर्नामेंट शुरू हो रहा है और मौसम विभाग ने प्रदेश के पश्चिमी हिस्से के आधा दर्जन से भी अधिक स्थानों पर आज भारी बारिश की चेतावनी दी है। अब समाचार विस्तार से। प्रदेश में दो अक्टूबर से सबकी योजना सबका विकास की मूल अवधारणा के तहत जन अभियान चलाया जाएगा। इकतीस दिसंबर तक चलने वाले इस अभियान में प्रत्येक ग्रामीण की भागीदारी सुनिश्चित करते हुए वर्ष दो हजार उन्नीस बीस की ग्राम पंचायत विकास योजना तैयार की जाएगी। पंचायत एवं ग्रामीण विकास मंत्री गोपाल भार्गव ने कल इसकी जानकारी दी। बाईस हजार आठ सौ बारह ग्राम पंचायत विकास योजना तैयार करने के संबंध में विस्तृत दिशा निर्देश जारी किए गए हैं। मंत्री श्री भार्गव ने कहा कि ग्राम पंचायत विकास की तैयार योजना का दो अक्टूबर से इकतीस दिसंबर तक दो चरणों में आयोजित ग्राम सभाओं में अनुमोदन के लिए प्रस्तुत की जाएगी। इस कार्य में सभी विभागों का मैदानी अमला अपनी भागीदारी दर्ज कराएगा। मुख्यमंत्री शिवराज सिंह चौहान की जन आशीर्वाद यात्रा आज मंडला और डिंडौरी जिलों के विधानसभा क्षेत्रों में पहुंचेगी। श्री चौहान सुबह करीब सवा ग्यारह बजे बिछिया पहुंचकर यात्रा के इस चरण की शुरुआत करेंगे। इस दौरान वे मंडला और डिंडौरी जिले में कई जनसभाओं को संबोधित करेंगे। इस वर्ष के अंत में होने वाले विधानसभा चुनाव के मद्देनजर श्री चौहान ने चौदह जुलाई को उज्जैन से जन आशीर्वाद यात्रा शुरू की है। वे इस यात्रा में प्रदेश के सभी 230 विधानसभा क्षेत्रों का दौरा करेंगे। राष्ट्रीय विधिक सेवा प्राधिकरण द्वारा कल प्रदेश भर में उच्च न्यायालय, जिला न्यायालयों, तालुका श्रम और कुटुंब न्यायालयों में राष्ट्रीय लोक अदालत लगाई गई। लोक अदालत में लंबित प्रकरणों, बैंक रिकवरी, मोटर दुर्घटना क्षतिपूर्ति दावा प्रकरण, श्रम विवाद, विद्युत एवं जलकर, वैवाहिक भूमि अधिग्रहण, राजस्व और दीवानी आदि मामलों की सुनवाई हुई। नरसिंहपुर में गठित खंडपीठों द्वारा तीन हजार सत्तासी मामलों का निराकरण किया गया। ग्वालियर में प्रकरणों के निराकरण के लिए पैंतालीस खंडपीठ गठित की गई थी। इनके द्वारा चार हजार उनहत्तर प्रकरणों का निराकरण आपसी सुलह के आधार पर किया गया। बड़वानी में नौ हजार तीन सौ सत्ताईस प्रकरणों में से दो हजार दो सौ छियानवे प्रकरणों का निराकरण हुआ। वहीं गुना में दस खंडपीठों ने नौ सौ उनहत्तर मामलों का राजीनामे के आधार पर निराकरण किया। धार में भी तीन करोड़ रुपए से अधिक मूल्य के प्रकरणों और दुर्घटना दावा प्रकरणों का निराकरण किया गया।
जनसंपर्क मंत्री डॉक्टर नरोत्तम मिश्र ने कल दतिया में छियालीस उत्कृष्ट शिक्षकों को सम्मानित किया। उन्होंने कहा कि शिक्षक वर्ग की सामाजिक विकास में रचनात्मक भूमिका होती है। दतिया के विकास में भी समाज के सभी वर्गों के साथ शिक्षकों का पूरा सहयोग प्राप्त हो रहा है। इसके साथ ही डॉक्टर मिश्र अतिवर्षा प्रभावित दतिया के तरनताल हनुमानगढ़ी के पास रहने वाले सौ से भी अधिक परिवारों से मिले। प्रभावितों के घर घर जाकर हालचाल जाना और उन्हें पूरी मदद का भरोसा दिलाया। डॉक्टर मिश्र ने नागरिकों के लिए आवश्यक राहत और सहायता की व्यवस्था के लिए मैदानी अमले को निर्देश दिए। मुख्यमंत्री स्वरोजगार योजना का लाभ प्रदेश के विभिन्न अंचलों के लोगों को मिलने लगा है। नीमच में योजना के तहत चलाई जा रही ई रिक्शा से न केवल पर्यावरण की सुरक्षा हो रही है, बल्कि इससे लोगों को रोजगार के अवसर भी मिल रहे हैं। नीमच से हितग्राही इकबाल हुसैन ने बताया कि कैसे ई रिक्शा के जरिए उनकी जिंदगी बेहतर हुई।
मैंने मुख्यमंत्री स्वरोजगार योजना के तहत ई रिक्शा लिया है और अच्छा चल रहा है उससे मेरे परिवार का भरण पोषण हो रहा है।
प्रादेशिक समाचार आकाशवाणी भोपाल से प्रसारित किए जा रहे हैं। ताज़ा समाचार जानने के लिए आप हमारी website news on A I R dot N I C dot I N पर लॉग इन करें। इसके अलावा प्रादेशिक समाचार बुलेटिन यूट्यूब, ट्विटर और फेसबुक पर AIR news Bhopal page पर भी सुने जा सकते हैं। मानव संसाधन विकास मंत्री प्रकाश जावड़ेकर ने कहा है कि देश से निरक्षरता समाप्त करने में बच्चों की प्रमुख भूमिका है। उन्होंने सभी विद्यार्थियों से आगे बढ़कर अपने परिवार के निरक्षर सदस्यों को पढ़ाने का आग्रह किया ताकि वे भी लिख पढ़ सकें। श्री जावड़ेकर ने कल नई दिल्ली में बानवें अंतर्राष्ट्रीय साक्षरता दिवस पर आयोजित कार्यक्रम में कहा कि पूर्ण साक्षरता का लक्ष्य हासिल करने के लिए मिलकर काम करने की जरूरत है। प्रदेश में निःशुल्क और अनिवार्य बाल शिक्षा अधिकार अधिनियम के तहत निजी स्कूलों में 2016-2017 सत्र में अध्ययनरत बच्चों की फीस प्रतिपूर्ति के लिए राज्य शिक्षा केन्द्र ने समय सारणी जारी कर दी है। अधिनियम में गैर अनुदान मान्यता प्राप्त प्राइवेट स्कूलों में वंचित समूह और कमजोर वर्ग के बच्चों को कक्षा एक अथवा प्री स्कूल की प्रथम प्रवेशित कक्षा में न्यूनतम पच्चीस प्रतिशत सीटों पर निःशुल्क प्रवेश का प्रावधान है। प्रवेशित विद्यार्थियों की फीस प्रतिपूर्ति स्कूल शिक्षा विभाग द्वारा भुगतान की जाएगी। निजी स्कूलों में निःशुल्क अध्ययनरत बच्चों का आधार नंबर पंद्रह सितम्बर तक तैयार किया जाएगा। आधार सत्यापन का कार्य बीस सितम्बर तक किया जाएगा। प्राइवेट स्कूलों द्वारा पच्चीस सितम्बर तक नोडल अधिकारी को प्रपोजल भेजा जाएगा। नोडल अधिकारी प्रपोजल का सत्यापन करने के बाद उसे तीस सितम्बर तक जिला परियोजना समन्वयक डीपीसी को भेजेंगे। डीपीसी पांच अक्टूबर तक संबंधित प्राइवेट स्कूलों में प्रतिपूर्ति राशि ट्रांसफर करेंगे। प्राइवेट स्कूल संचालकों से समय सारणी के अनुसार आवश्यक कार्रवाई करने के लिए कहा गया है।
भोपाल में कल से राजमाता विजयाराजे सिंधिया महिला हॉकी कप टूर्नामेंट शुरू हो रहा है। पंद्रह सितंबर तक चलने वाला ये टूर्नामेंट मेजर ध्यानचंद हॉकी खेल मैदान पर आयोजित होगा। टूर्नामेंट में देश की बारह महिला हॉकी टीमों की खिलाड़ी भाग लेंगी। खेल और युवा कल्याण मंत्री यशोधरा राजे सिंधिया कल शाम टूर्नामेंट का शुभारंभ करेंगी। चार पूलों में शामिल टीमों के बीच रोज सुबह सात बजे से चार चार मुकाबले खेले जाएँगे। विजेता टीम को पांच लाख, उप विजेता टीम को तीन लाख और तृतीय स्थान हासिल करने वाली टीम को दो लाख रुपए की सम्मान निधि से पुरस्कृत किया जाएगा। प्रदेश के पश्चिमी हिस्से में आने वाले आधा दर्जन से अधिक स्थानों पर अगले 24 घंटों के दौरान भारी वर्षा होने की चेतावनी मौसम विभाग ने दी है। मौसम विभाग के अनुसार नीमच, मंदसौर, रतलाम, आगर, शाजापुर, उज्जैन, देवास, शिवपुरी, श्योपुरकला और गुना जिलों में कहीं कहीं तेज बारिश हो सकती है। वहीं भोपाल, इंदौर, उज्जैन, होशंगाबाद, ग्वालियर और चंबल संभाग में आने वाले अनेक स्थानों पर बारिश या गरज चमक के साथ बौछारें पड़ने का अनुमान है। साथ ही जबलपुर, रीवा, सागर और शहडोल संभाग में कुछ स्थानों पर हल्की वर्षा या गरज चमक की स्थिति के साथ बौछारें पड़ने की संभावना है। पिछले 24 घंटों के दौरान राज्य में दो दर्जन से अधिक स्थानों पर बारिश हुई। प्रदेश के रीवा, जबलपुर, सागर, चंबल और ग्वालियर संभागों में अधिकांश स्थानों पर, होशंगाबाद, उज्जैन और भोपाल संभागों में अनेक स्थानों पर तथा इंदौर संभाग के कुछ स्थानों पर वर्षा दर्ज की गई। हमारे भिंड संवाददाता ने जानकारी दी है कि लगातार हो रही बारिश से ग्रामीण अंचलों के कच्चे मकान गिर रहे हैं। वहीं नदी नालों में उफान से पहुंच मार्ग भी बंद है। प्रदेश में इस साल मानसून में एक जून से आठ सितंबर तक आठ जिलों में सामान्य से बीस प्रतिशत अधिक वर्षा दर्ज की गई है। प्रदेश के पैंतीस जिलों में सामान्य वर्षा दर्ज हुई है। कम वर्षा वाले जिलों की संख्या आठ है। सर्वाधिक वर्षा लगभग एक हजार तीन सौ चालीस मिलीमीटर उमरिया में और सबसे कम चार सौ बहत्तर दशमलव आठ मिलीमीटर अलीराजपुर में दर्ज की गई। सामान्य से अधिक वर्षा वाले जिले टीकमगढ़, भिंड, उमरिया, दतिया, नीमच, शिवपुरी, सिंगरौली और मुरैना है। कम वर्षा वाले जिले अनूपपुर, बालाघाट, हरदा, धार, छिंदवाड़ा, देवास, अलीराजपुर और बैतूल है। शेष जिलों में सामान्य बारिश दर्ज की गई है। अब कुछ समाचार संक्षेप में। आगामी विधानसभा चुनावों को देखते हुए खरगोन में कल एक बैठक हुई। वहीं रीवा के मतदान केन्द्रों में राजस्व और पुलिस अधिकारियों द्वारा कानून व्यवस्था की सतत निगरानी की जा रही है। खंडवा में विधानसभा निर्वाचन के लिए गठित स्टैंडिंग कमेटी की बैठक कल होगी। डिंडौरी के जनजातीय कल्याण केन्द्र बड़गांव में कल वॉलीबॉल प्रतियोगिता का आयोजन किया गया। मुरैना पुलिस ने कल शासकीय केरोसिन से डीजल बनाने की एक देसी इकाई जब्त की है। और राष्ट्रीय पोषण माह के अंतर्गत रायसेन में कल जिला स्तरीय मास्टर ट्रेनर्स का उन्मुखीकरण प्रशिक्षण हुआ।
अंत में बुलेटिन के मुख्य समाचार एक बार फिर। प्रदेश में दो अक्टूबर से सबकी योजना सबका विकास जन अभियान चलाया जाएगा। मुख्यमंत्री शिवराज सिंह चौहान की जन आशीर्वाद यात्रा आज मंडला और डिंडौरी जिलों में पहुंचेगी। भोपाल में कल से राजमाता विजयाराजे सिंधिया महिला हॉकी कप टूर्नामेन्ट शुरू हो रहा है और मौसम विभाग ने प्रदेश के पश्चिमी हिस्से के आधा दर्जन से भी अधिक स्थानों पर आज भारी बारिश की चेतावनी दी है। इसके साथ ही प्रादेशिक समाचारों का ये बुलेटिन समाप्त हुआ। नमस्कार।